हेलो फ्रिंट्स वेलकम वेलकम डू माई चैनल बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल आयुश्राइटिके ट्रिक्स चीट कोड्स के 59 एपिसोड में और उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो पसंद आएगी तो देखो यहाँ पर मैंने आपके सामने क्वेश्शन लिया है दो क्वेश्शन लिया आएट्रीक्स लागासकते हैं ताकि कभी हम लोग और एक्शल तरिका नहीं पता है या फिर हमारे पास में exam में time की कमी हो रही है तो हम लोग किस तरीके से अपने answer तक या उसके पास पहुँच सकते हैं या पर जो पहला question है वो कहा रहा है integration आपको दिया हुआ है इसका integration आपको दिया हुआ है ये दिया हुआ लोग ये बड़ा सा टर्म आपको दिया हुआ है प्लस C तो जनरली क्या होता है जब ऐसा question students देखते है न तो आधे students तो क्या होते है घबरा जाते है हमको इतना कुछ आते हैं हम कैसे solve करें क्या करेंगे बड़ मैं आपको बताता हूँ कि ये trick कैसे लगाना आप लोग को जिससे कि जो weak से weak student भी होना वो भी answer तक पहुँच पाए और फिर उसका answer correct हो जाए क्या करना है आपको यहाँ पर आपको दिख रहा है या x-alpha आपको नीचे दिख रहा है alpha क्या है alpha को आप कुछ भी ले सकते हो ना 1 ले सकते हो 2 ले सकते हो 3 ले कुछ भी ले सकते हो क्योंकि यह जो questions होते है ना यह किसी भी alpha के लिए valid रहते है तभी तो यह ऐसे question बनते है general questions तो आप क्या अगर हो सबसे safest alpha को अगर आप 0 मान लेते हो तो alpha 0 मान लोगे तो क्या हो जाएगा यह पूरा sin x हो जाएगा और sin x by sin x cancel out हो जाएगा मतलब की integral of 1 हो जाएगा into dx हो जाएगा मतलब की alpha को 0 लेते ही क्या हो जाएगा यह integral dx आ जाएगा जिसका value आप लोगो पता है x होता है अब देखो question कितना simple बन या कोई भी इसको solve कर लेगा यहाँ पर आप a का value क्या हो जाएगा इस case में a का value हो जाएगा 1 a equals to 1 हो जाएगा ठीक है और फिर यहाँ पर क्या हो जाएगा यहाँ पर आप alpha को 0 पूट करके तो हो जाएगा sin x b log sin x तो यहाँ पर b का value क्या हो जाएगा b का value आपको पता है भी है b का value 0 हो जाएगा ठीक है ना b equals to 0 हो जाएगा ठीक है यह क्या होगा integral dx क्या होगा x plus c ऐसा हैगा तो यहाँ पर क्या हैगा x plus c और यहाँ पर जो b है यह 0 होना पड़ेगा क्योंकि यह term को हम लोगो पूरा 0 करना है हम लोगो क्या पता चल गया a और b का value पता चल गया a का value 1 है b का value 0 है तो हम लोगो क्या चीए हम लोगो pair देखना है कि options में किस pair में 1,0 आ रहा है alpha को 0 put करने से तो यहाँ पर put करेंगे alpha 0 तो यहाँ पर आगा sin alpha sin 0 के इतना है 0 होता है तो 1 तो आई नहीं रहा तो इसको भी करो cancel यहाँ पर भी क्या होगा minus 0 यह भी हो जाएगा cancel यहाँ पर हो जाएगा cos 0 cos 0 होता है 1 और sin 0 होता है 0 मतलब यह correct answer निकल के आता है 1,0 का pair बन रहा है यहाँ पर क्या बन रहा है minus 1,0 बन रहा बट हम लोगों तो 1,0 चीए तो ये भी गलत हो गया मतलब कि जो second option है वो एकदम एकदम correct निकल के आता है कुछ भी time निये लगा आप लोगो को बस एक अच्छा सा assumption करने से आपका question बहुत जादा easily solve हो कर आ गया और ये बहुत बार helpful होता है examination में अगर ऐसे type of questions आते हैं तो next यहां पर question देखते हैं हमारे पास में यह थोड़ा बहुत न रोल स्थिरम वगरा इसमें लगेगा बट हम लोग तो यहां पर trick से solve करेंगे हम लोगो तो assumption निट से solve करना है यहां आपको question कह रहा है if 2a plus 3b plus 6c equals to 0 यह आपको दे रखा है ठीक है ना then at least one root of the equation यह lies in the interval तो ऐसे question में आपको बताता हूँ भई या अगर आपने उतनी ज़्याद आचे से पढ़ाई नहीं करी है या फिर आपके बसमें time का कम ही हो और आपको एक्जाम में क्लिक नहीं कर रहा है आप क्या करोए जो a, b है ना इसकी values अपने मन से assume कर लो ठीक है मन से कुछ भी assume कर लो सही तरीके से assume करो ताकि आप concept correct निकल के आजाए सबसे safe is जैसे मान लो यहाँ पर आपको दिया है 2a plus 3b plus 6c आपको दिया वै ठीक है ना सबसे सही क्या लगता है देखो आपको यह चीज़ पता है ना यहाँ पर 2 है इसको अगर आप 3 से multiply करोगे तो 6 आजाएगा यहाँ पर आपको बसे 3a से multiply करोगे तो 6-6 आजाएगा तो 6-6 0 हो जाएगा और यहाँ पर आप c को 0 ले लते हो तो यह equation satisfy हो जाएगा कहने का मतलब यह है कि a को ले लो भाहिया 3 b को ले लो भाहिया minus 2 और c को ले लो भाहिया 0 तो यह क्या हो जाएगा 3 to the 6 minus 6 0 हो जाएगा और यहाँ पर 0 है तो यह तो 0 हो जाएगा मतलब आपने क्या कि आपने मन से इस values को assume कर लिया अब आप क्या करोगे इसी को आप बठाओगे कहाँ पर इस equation में तो यह क्या बन जाएगा 3x square minus 2x equals to 0 यह quality equation मन जाएगा c का value तो 0 है यहाँ से आप क्या करोगे आप solve कर लोगे value को यहाँ पर आप x common लोगे तो यह हो जाएगा 3x minus 2 equals to 0 यहाँ से आपको 2 root मिलेगा x का value 0 मिलेगा और x का value आपको मिलेगा यहाँ पर 2 by 3 तो आपको क्या मिला दो root क्या मिला alpha equals to 0 beta equals to 2 by 3 अब आपको क्या बोल रहा है if this then at least one root of the equation मतलब इन दोनों में से at least one root will lie in this कॉंसो अप्शन में आप लोग एक बाद बता दो यह question AIEEE 2004 में भी आया लेकिन इसके पहले भी एक बार आया है शायद तक AIEEE 2002 में भी आया है आप लोग चेक कर लेना एक question 2 बार आया था 2002 में भी शायद आया था और 2004 में भी आया है जितना मुझे पता चला है अब यहाँ पर हम लोग क्या करना है 0,1 आपको दिख रहा है तो बहुत यह 2 by 3 यह जो है 2 by 3 क्या है 1 से छोटा होता है तो यह क्या हो रहा है इसके बीच में लाय कर रहा है सही बात है ठीक है 1,2 0 और 2 by 3 यह दोनों में से कोई भी 1,2 में लाय नहीं कर रहा है मतलब cancel 2,3 में भी लाय नहीं कर रहा है मतलब cancel 1,3 में भी लाय नहीं कर रहा है मतलब cancel जो 0 या और 2 बैए 3 और 2 बैए 3 क्या होता है 1 से छोटा होता है और 0 से बढ़ा होता है तो यह क्या हो रहा है 0 और 1 के बीच में lay कर रहा है then at least one root lies in the interval तो यहाँ पर आपका शॉल्व कर आ गया आपका option 1 correct हो गया ठीक है कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि आपने जो values लिया उसके according आपके 3 option eliminate नहीं हो रहे हैं हो सकता है 1 eliminate हो 2 eliminate हो तो वहाँ पर आपको वापस से कुछ random values लेने पड़ेंगे 3 के जगा कुछ और लेना पड़ेगा इस बार A का value minus 2 लेना पड़ेगा मलब A का value आपको minus 3 लेना पड़ेगा B का value लेना पड़ेगा ऐसे कुछ करना पड़ेगा चेंजेज फिर आप वापस से यही चीज़ करोगे तो आपका answer मिलेगा बट कभी-कभी क्या होता है कि आपका एक ही बार में आप values ऐसे ले लो कि आपका answer correct निकल के आ जाता है चीक है बागी तो बस यही बात आप आपको यह वीडियो पसंद होगी आपने से कुछ सीखा होगा आपने से कुछ सीखा है तो लाइक करना मत बुलना और शेयर करना मत बुलना अपने फ्रेंड्स के साथ तकि वह भी इस प्लाटफॉर्म का मज़ा उठा सके बागी तो बहुत-बहुत धन्यवादी वीडियो देखने के लिए बने रही है